जब से वह साधना की शादी की है तब से हर समय खुश दिखाई देती थी। उनके चेहरे से हमेशा उल्लास टपकता रहता था। दूध वाला दूध में पानी अधिक मिलाकर लाए अथवा झाड़ू पोछा करने वाली देर से आए, सब माफ था। अब वे पहले की तरह उन पर बरसती नहीं थी। जो भी घर में आता खुशी से उसे सुनाने बैठ जाती कि उन्होंने कैसे साधना की शादी की, कितने अच्छे लोग मिल गए। लड़का बहुत बड़ा इंजीनियर है, देखने में राजकुमार जैसा, फिर भी एक पैसा दहेज का नहीं लिया। ससुर तो कहते थे कि आपकी बेटी ही लक्ष्मी है और क्या चाहिए हमें, आपकी दया से हमें घर में सब कुछ तो है, किसी बात की कमी नहीं है। बस सुंदर व सुशील बहू मिल गई, हमारे सारे अरमान पूरे हो गए। शादी के बाद पहली बार जब बेटी ससुराल से आई तो कैसे हवा में उड़ी जा रही थी। वहाँ के सब हालचाल अपने घर वालों को सुनाती, कैसे उनकी सास ने इतने दिनों पलंग से नीचे पाँव ही नहीं धरने दिया, वह तो रानियों सी रही वहाँ। घर के कामों में हाथ लगाना तो दूर, वहाँ तो कभी मेहमान अधिक आ जाते तो सास दुलार से उसे भीतर भेजती हुई कहती, बेचारी सुबह से पाँव लगते लगते थक गई। नाते रिश्तेदार क्या भागे जा रहे हैं कहीं, जा बैठकर आराम कर ले थोड़ी देर। और उनकी ननद अपनी भाभी को सहारा देकर पलंग पर बैठा आती। यह जब यह सब जब उन्होंने सुना तो फूली नहीं समाई, कलेजा गजभर का हो गया। दिन भर चाव से रस लेकर वे बेटी की ससुराल की बातें पड़ोसियों को सुनाने से भी नहीं चूकती। उनकी बातें सुनकर पड़ोसियों को ईर्ष्या होती। वे साधना की ससुराल वालों को लक्ष्य कर कहती, कैसे लोग फंस गए इनके चक्कर में, एक पैसा भी दहेज नहीं देना पड़ा बेटी के विवाह में और ऐसा शानदार वर मिल गया, ऊपर से ससुराल में इतना लाड़ प्यार। उस दिन किरण मिलने आई तो वे उसी उत्साह से सब सुना रही थी। लो जी, साधना को तो पढ़ाई बीच में छोड़ने तक का अफसोस नहीं रहा। बहुत पढ़ा लिखा खानदान है, कहते हैं साधना को फिर से पढ़ाएंगे लिखाएंगे। पढ़ने लिखने में तो साधना हमेशा से ही आगे रही है, अब ससुराल भी कद्र करने वाला मिल गया। फिर क्या साधना नौकरी करेगी जो इतना पढ़ा रहे हैं। किरण ने उनके उत्साह को थोड़ा कसने की कोशिश की, नहीं जी, भला उन्हें क्या कमी है जो नौकरी करवाएंगे, घर की कोठी है, हजारों रुपए कमाते हैं हमारे दामाद जी। उन्होंने सफाई दी। तो साधना इतना पढ़ लिख कर क्या करेगी? बस शौक है, वे लोग आधुनिक विचार के हैं न, इसलिए। पता है आपको, साधना बताती है कि सास ससुर और बहू एक टेबल पर बैठकर ही खाना खाते हैं। रसोई में खटने के लिए नौकर चाकर हैं और खाने पहनने के ऐसे शौकीन हैं कि पर्दा तो दूर की बात है, मेरी साधना तो सिर पर सिर भी नहीं ढकती ससुराल में। अच्छा? किरण ने आश्चर्य से कहा। मगर शादी के महीने भर बाद लड़की ससुराल में सिर तक न ढके, यह बात उनके गले नहीं उतरी। शादी के समय साधना तो कहती थी कि मेरे पास इतने ढेर सारे कपड़े हैं, तरह तरह के सलवार सूट, मैक्सी और गाउन।
सब धरे के धरे रह जाएंगे। शादी के बाद तो साड़ी पहनकर रहना होगा। पर संयोग से ऐसे घर में गई है कि शादी से पहले बने सारे कपड़े काम आ रहे हैं। उसने ससुराल सास ससुर को तो यह भी ऐतराज नहीं कि बाहर घूमने जाते समय भी चाहे लेकिन। मन बहन जी, ये बात क्या? सास ससुर कहेंगे यह तो पढ़ी लिखी लड़की खुद सोचे कि आखिर कुमारी और विवाहिता में कुछ तो फर्क है ही। किरण से नहीं रहा गया। उन्होंने सोचा कि शायद किरण को उनकी पुत्री के सुख से जलन हो रही है, इसलिए उन्होंने और रस लेकर कहना शुरू किया, मैं तो डरती थी कि मेरी साधना तो शुरू से ही सुबह देर से उठती उठने की आदत है, पराये घर में कैसे निभेगी, पर वहाँ तो वह सुबह बिस्तर पर ही चाय लेकर आराम से उठती है। फिर उठे भी किस लिए, स्वयं को कुछ काम तो करना नहीं पड़ता। अब चलूंगी बहन जी, किरण उठते उठते बोली। अब तो आप प्रेम की भी शादी कर डालिए, अफसर हो ही गया है। फिर आपने बेटी विदा कर ही दी, अब आपकी सेवा टहल के लिए बहू आनी चाहिए। इस घर में भी तो कुछ रौनक होनी चाहिए। कहते कहते किरण के होठों की मुस्कान कुछ ज़्यादा ही तीखी हो गई। कुछ दिनों बाद साधना के पिता ने अपनी पत्नी को एक फोटो दिखाते हुए कहा, देखो जी, कैसी है यह लड़की, अपने प्रेम के लिए बीए पास है, रंग भी साफ है, घर बार कैसा है? उन्होंने पलक कर लपक कर फोटो हाथ में लेते हुए पूछा। घर घर बार से क्या करना है, खानदानी लोग हैं और दहेज वगैरह हम एक पैसे का नहीं चाहिए, यह मैंने लिख दिया है उन्हें। यह क्या बात हुई जी, आपने अपनी तरफ से क्यों लिख दिया? हमने क्या उसे अफसर बनाने में कुछ खर्च नहीं किया? और फिर वे जो देंगे उन्हीं की बेटी की गृहस्थी के काम आएगा। प्रेम भी आकर बैठ गया था और अपने विवाह की बातों का मजे लेकर सुन रहा था। बोला, माँ मुझे तो लड़की ऐसी चाहिए जो सोसाइटी में मेरे साथ इधर उधर जा सके। ससुराल की दौलत का क्या करना मुझे। बेशर्म, माँ बाप के सामने ऐसी बातें करते हुए तुझे शर्म नहीं आती? तुझे अपनी ही पड़ी है, हमारा क्या? कुछ नहीं होगा उससे, हमें भी तो बहू चाहिए। ठीक है तो मैं लिख दूँ कि उन्हें कि सगाई के लिए कोई दिन तय कर ले। लड़की को भैया भाभी ने देख ही लिया है और सबको बहुत पसंद आई है। फिर शक्ल सूरत से ज़्यादा तो संस्कार मायने रखती है। उधर लड़की वाले को स्वीकृति भेजी गई, इधर वे शादी की तैयारी में जुट गई। सामान की लिस्ट बनने लगी। प्रेम जो साधना के ससुराल की तारीफ के पुल बांधती माँ अप, अपनी माँ की बातों से खिंच जाता था, आज उन्हें सुनाने के लिए कहता, देखो माँ, बेकार में इतनी सारी साड़ियाँ लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आखिर लड़की के पास शादी के पहले के कपड़े होंगे ही, बेकार में वे पड़े बक्सों में सड़ते रहे और इससे क्या फ़ायदा। तो तू क्या अपनी बहू की कुंवारी छोरियों के जैसे कपड़े यहाँ पहनाएगा?
वह चिल्ला सी पड़ी, क्यों, जब जीजाजी साधना को पहना सकते हैं तो मैं नहीं पहना सकता? वे मन मसोड़ कर रह गई। इतने चाव से साड़ियाँ खरीद कर लाई थी। सोचा था सगाई पर ही लड़की वालों पर अच्छा प्रभाव पड़ गया तो बाद में अपने आप थोड़ा ध्यान रखेगा और हमारी हैसियत का मान सम्मान ऊंचा समझ कर ही सब कुछ करेगा। मगर यहाँ तो बेटे ने सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। रात को सोने के लिए बिस्तर पर लेटी तो कुछ उदास थी। उन्हें करवटें बदलते देखकर पति बोला, सुनो जी, अब घर के काम के लिए एक नौकरानी रख लो। क्यों? वह एकाएक चौंकी। हाँ, क्या पता तुम्हारी बहू को भी सुबह आठ बजे बिस्तर पर चाय पीकर उठने की आदत हो तो घर का काम कौन करेगा? वे सकपका गई। सुबह उठी तो बेहद शांत और संतुष्ट थी। पति से बोली, तुमने अच्छी तरह लिख दिया है ना जी? जैसी उनकी बेटी वैसी ही हमारी। दान दहेज में एक पैसा भी देने की जरूरत नहीं है। यहाँ किस बात की कमी है? मैं तो आते ही घर की चाबियाँ उसे सौंप कर अब आराम करूँगी। पर माँ, जरा यह तो सोचो, वह अच्छी श्रेणी में बीए पास की है। क्या पता आगे एमए आदि करना चाहे। फिर ऐसे में तुम घर की चाबियाँ उस पर छोड़ दोगी तो वह आगे पढ़ कैसे सकेगी? यह प्रेम का स्वर था। उनकी समझ में नहीं आया कि एकाएक क्या जवाब दे। कुछ दिन बाद जब साधना ससुराल से आई तो उसे बात बात पर टोक देती, क्यों री, तू ससुराल में भी ऐसे ही सिर उघारे डोलती रहती है क्या? वहाँ तो ठीक से रहा कर बहुओं की तरह और अपने पुराने कपड़ों का बक्सा यहीं छोड़कर जाना। शादीशुदा लड़कियों को ऐसे ढंग नहीं सुहाते। साधना ने जब बताया कि वह यूनिवर्सिटी में दाखिला ले रही है तो वे बरस ही पड़ी, अब क्या उम्र भर पढ़ती ही रहोगी? थोड़े दिन सास ससुर की सेवा कर, कौन बेचारे सारी उम्र बैठे रहेंगे तेरे पास। आश्चर्यचकित साधना देख रही थी कि माँ को आखिर हो क्या गया है।